Hi everyone, welcome to Abhimanyu IAS. My name is Rohit Garcha and this series is called To The Point. एक ऐसी सीरीज जहाँ पे हम लोग करंट अफेयर्स को डिस्कस करते हैं प्रीलिम पॉइंट ऑफ व्यू से, कि उन करंट अफेयर्स को आइडेंटिफाई किया जाता है कि जो प्रीलिम्स में पूछे जाने के जिनके आसार, जिनके चांसेस थोड़े ज़्यादा होते हैं। And if you wish to cover current affairs holistically, तो there is this course which is already going on. I will be telling you about the course in between the video कि हमारा टाइम थोड़ा बेटर uh, तरीके से यूटिलाइज हो। आज का जो हमारा टॉपिक है that is Ops Alert Excercise. Ops Alert Excercise, ये एक्सरसाइज ऑलरेडी हो चुकी है जनवरी 21 से जनवरी 28 के बीच में it has already taken place. ये टॉपिक हम किस लिए पढ़ रहे हैं is because एक तो इसके अंदर एक दो कैच है कि एक्सरसाइज कहाँ पे हुई है। हो सकता है आपने ऑलरेडी इस एक्सरसाइज के बारे में पढ़ा हो कि यार किधर किधर ये एक्सरसाइज कहाँ पे हुई है। एक छोटा सा कैच उसमें है, किसने करवाया, कुछ डायरेक्ट सवाल वहां से बन सकते हैं। And we do not want to let go this opportunity कि अगर इतने इजी टॉपिक से कोई सवाल प्रीलिम्स के अंदर आ जाए तो we should be able to cater. That is why ये वीडियो बन रही है। दूसरा, इसके साथ में एक स्टैटिक पार्ट भी जुड़ता है आके, that is BSF, जो कि जिस इस एक्सरसाइज को जिन्होंने कंडक्ट किया है वो इसके साथ साथ में टॉपिक जो है वो एक्टिवेट हो जाता है। Plus little bit geography of the area जहां पे ये हुआ है, because it is a border area, और रन ऑफ कच्छ, सर क्रीक और हरामी नाला वो वाले एरिया जिसमें इन्वॉल्व है, बहुत हल्की फुल्की उसकी ज्योग्राफी भी इसके अंदर देखेंगे। तो तीन चार चीजें एक साथ में कवर होने वाली हैं आज की हमारी इस वीडियो के अंदर। तो ये एक्सरसाइज 21 और 28 के बीच में कंक्लूड हो चुकी है और ये कहाँ पे कंडक्ट हुई है? सर क्रीक एरिया से लेके Rann of Kutch and Barmer district of Rajasthan. अगर अभी तक आपने इसको पढ़ा होगा तो इतना पता होगा कि रन ऑफ कच्छ में एक्सरसाइज हुई है, बीएसएफ ने करवाई है। एक जो कैच है इसके अंदर जो हमें ध्यान रखना है that is कि बाड़मेर डिस्ट्रिक्ट ऑफ राजस्थान वो भी इसमें इंक्लूडेड है। तो इन केस ऑप्शन कम्स जिसके अंदर में होगा कि which of the following states were included in the Ops Alert Excercise, है ना, या कुछ इस टाइप का टॉपिक अगर आपका आता है वहां पे, तो Rajasthan will also be an answer, right. तो हमें थोड़ा ध्यान रखना है कि राजस्थान में भी है, रन ऑफ कच्छ में तो हुआ ही है मेनली, पर ये वाला डिस्ट्रिक्ट इसमें include. Special operations were carried out in forward and depth areas as well as creeks and Harami Nala as part of the exercise. Harami Nala क्या चीज़ है? सर क्रीक एरिया, सर क्रीक के अंदर ही एक एरिया है रफली ट्वेंटी किलोमीटर्स के आसपास का, एट किलोमीटर वाइड, जहां पे सारा साल नेविगेशन होती रहती है। तो उस एरिया को हरामी नाला कहा जाता है। It is a sub part of Sir Creek. वो देखते हैं अभी हम थोड़ा सा इसके आगे।
और ये टॉपिक खास इसलिए because it has also planned, it also, it had also planned for public outreach programs as part of the exercise. तो एक CAPF है, सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्स, जो कि पब्लिक आउटरीच भी कर रही है इस एक्सरसाइज के दौरान। तो it is also a unique thing जो इस एक्सरसाइज के साथ है, तभी आप इसको जो है मेंस के अंदर भी आप डायरेक्टली कोट कर सकते हो। जो सिक्योरिटी का पॉइंट ऑफ व्यू से अगर कोई क्वेश्चन आ रहा है, है ना, किसी एक जीएस में आ रहा है कहीं पे, तो आप इस एक्सरसाइज को ये वाले एग्जाम्पल के साथ में वहाँ पे दे सकते हो। You will get brownie points, you will get some extra points. और अगेन ऑब्जेक्टिव्स इसके अगेन सिंपल है, इसको हम बहुत शॉर्ट में देखते हैं। To enhance security along India Pakistan border in Kutch district and Barmer district in Rajasthan, और any being carried out to thwart any ill designs of anti national elements, Republic Day celebration उसके दौरान और साथ में एक्सरसाइज है, तो ये लॉन्ग टर्म उसके लिए जो आपकी ट्रेनिंग पॉइंट ऑफ व्यू से भी, प्रिपेयर्डनेस पॉइंट ऑफ व्यू से भी आपकी एक्सरसाइज जो है वो इंपॉर्टेंट हो जाती है। ऑलरेडी गवर्नमेंट के क्या एफर्ट्स चल रहे हैं इसके, enhance security, permanent vertical bunkers of concrete are being constructed for the first time to station BSF troops right at the strategical, strategically significant Sir Creek and Harami Nala area, right. आगे देखते हैं, यूनियन होम ऑलरेडी 50 करोड़ जो है वो सैंक्शन हो गया, अगले पॉइंट में ये लिखा हुआ है। और 8 multi storey bunkers cum observation post in the area along Bhuj sector in view of constant infiltration of Pakistani fishermen and boats in the area, इसको सैंक्शन कर दिया है कि वहाँ पे permanent bunkers, multi storey bunkers जो हैं वहाँ पे एस्टेब्लिश किए जाएँगे। 50 करोड़ सैंक्शन हुआ है उसके लिए, उस एरिया की सिक्योरिटी के लिए। नेक्स्ट जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है दैट इज द एरिया, वो वाला इसीलिए आई वाज थोड़ा सा स्पीडिंग अप क्योंकि वो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, चाहे आप उसको नोट ना भी कीजिए तो सही है। These, these are the things जो आप जिसके ऊपर सवाल बन सकता है। दिस इज द मैप जिसके ऊपर सवाल बन सकता है। For that let me tell you about the course which is already going on. Current affairs course, it is for both pre as well as mains and offline online आपको, अ, जो है आपको दोनों मोड्स में, अ, ये अवेलेबल है। Means ease of access is there. Three things are there. Number one, you get a class. Saturday and Monday को ये क्लास होती है जिसके थ्रू, अ, पिछले वीक के जो करंट अफेयर्स हैं वो कवर हो जाते हैं। And once you attend this class, अ, साल के एंड में आपको एक रजिस्टर आपका बन जाएगा जिसके अंदर आपके सारे करंट अफेयर्स होंगे, अ, डिवाइड करके, कि जितने भी हम 6 या 7 पार्ट्स में रजिस्टर को डिवाइड करते हैं उसके अंदर कि इकोनॉमी के अलग, हिस्ट्री कल्चर आर्ट के अलग, गवर्नेंस के अलग, सोशल इश्यूज के अलग, एक ही रजिस्टर के अंदर। तो we just turn the pages and write there. तो आपके एक साथ में एक रजिस्टर के अंदर डिवाइडेड आपके करंट अफेयर्स जो हैं वो बन जाते हैं। और क्लास एक डिस्कशन बेस्ड क्लास रहती है थोड़ी सी, और उसमें, अ, आपके पर्टिकुलर टॉपिक के ऊपर जो है पूरी क्लैरिटी आ जाती है। And once you do that topic in that particular class तो आप कंसिडर कर सकते हो कि हाँ यार वो टॉपिक डन हो गए, सारे एंगल्स उसमें टच हो जाते हैं। Second, you get weekly PDFs with it.
आपके डैशबोर्ड के ऊपर वंस यू साइन अप आपके डैशबोर्ड के ऊपर वीकली पीडीएफ जो है आपको मिलती है, जिसके अंदर हाईली क्यूरेटेड वे के अंदर आपको पिछले वीक के जो करंट अफेयर्स है, वीकली करंट अफेयर्स, वो आपको वहाँ पे मिल जाते हैं और आप उसको पढ़ सकते, वहाँ पे पढ़िए आप। स्टैटिक पोर्शन की रिसर्च भी उसके अंदर ऑलरेडी डन होती है और बहुत प्रिसाइज फॉर्म के अंदर वो जो पीडीएफ्स हैं वो बनती है। नंबर थ्री, इन सारी चीज़ों को पक्का करने के लिए you get weekly test, right. So इन तीनों को मिला के यू कैन कंसिडर कि आपका current affairs as a module is done, इसके बाहर आपको कुछ करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। And there is one more thing, a special thing for you guys, वो I will be telling you towards the end of this video. अगर कोई इस कोर्स में इंटरेस्टेड है तो there is a special thing for you guys. चलिए सर क्रीक एरिया में चलते हैं अभी हम, थोड़े से इसकी ज्योग्राफी पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं। Originally named Ban Ganga, again a potential pre point. Sir Creek is named after a British representative. It is a 96 kilometer long strip of water disputed between India and Pakistan, Rann of Kutch marshland. India and Pakistan, वहां के बीच में 96 kilometer long strip of water है। It opens up in the Arabian Sea, roughly divides the Kutch region of Gujarat from Sindh province of Pakistan. तो अगर सवाल आए कि कौन सा प्रोविंस वहां पे लगता है Sir Creek divides which two areas of India and Pakistan, तो होएगा Sindh and we have Gujarat, Kutch area. Pakistan claims the entire width of the estuary. ये देखिए एक इंटरेस्ट, पाकिस्तान क्लेम्स की जितनी एंटायर विड्थ, जैसे ये ग्रीन लाइन अगर आप देख पा रहे हो यहाँ पे, ये वाला बॉर्डर इंटरनेशनल बॉर्डर होना चाहिए इंडिया पाकिस्तान के बीच में। While India says the demarcation of the border should be in the middle, कि सर क्रीक एरिया के मिडल में होना चाहिए, right, which is a very genuine thing to say, वो इसके मिडल में होना चाहिए। सो दिस इज वाई ये सर क्रीक एरिया के अंदर आपको uh, एक दूसरे के फिशरमैन uh, को अरेस्ट करने वाली जो uh, चीज़ें हैं वो आपको बहुत ज़्यादा देखने को मिलती है इस एरिया में। घुसपैठ भी बहुत ज़्यादा होती है इस एरिया से। Next is Harami Nala. It is also known as Sir Creek area, ये इसको इस नाम से भी जाना जाता है। It is a 22 kilometre long and approximately 8 kilometre wide marshy patch that is navigable most of the time. तभी इसके अंदर घुसपैठ ज़्यादा होती है कि नेविगेट आप कर सकते हो इसके अंदर, और इसका नाम भी इसीलिए ये इस पर्टिकुलर एरिया का which is 22 kilometre long, क्योंकि उसके अंदर सर क्रीक एरिया के अंदर का ही एक एरिया सब पार्ट है, तो इस नाम से बुलाया जाता है बिकॉज घुसपैठ बहुत ज़्यादा होती है। अब हम चलते हैं आज के टॉपिक पे, इस नेक्स्ट वाले पे, कि बीएसएफ, ये थोड़ा सा स्टैटिक पार्ट है, हम उसको वहां पे यहाँ पे टच करना चाह रहे हैं ताकि अगर कोई सवाल इसके ऊपर आए तो वो भी अनछुआ ना रह जाए। India primary border guarding force है बीएसएफ। मैं सारे पॉइंट्स आपको नहीं बताऊंगा, जो मेन मेन है वही हम यहाँ पे थोड़े से डिस्कस करेंगे। One of the five CAPFs, India है और सीएपीएफ आपको पता है कि क्या एक इंपॉर्टेंट है, BSF was established as a response to 1965 war with Pakistan when that country tried to expand its own border at India's expense. Right? तो 1965 war की उपज है बीएसएफ, राइट? चलिए आगे देखते हैं, और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। हाँ, BSF like all other CAPFs, it is under Ministry of Home Affairs of the Government of India, right? CAPF, uh, CAPF और बीएसएफ जो है that worked under works under Ministry of Home Affairs. It is at present the world's largest border guarding force. The organization has its own cadre of officers. जो हम CAPF, UPSC का CAPF exam आता है, असिस्टेंट कमांडेंट AC, है ना, तो उसकी बात हो रही है यहाँ पे। The organization has its own cadre of officers, but the chief is, is always an I, I, IPS officer, Indian Police Service. तो ये एक important point जो अगेन, uh, प्रीलिम्स के अंदर जो है वो पूछा जा सकता है। Uh, जैसे कि, uh, बीएसएफ के बारे में कुछ तीन स्टेटमेंट्स दे दी या चार स्टेटमेंट दे दी, which of the following is true या फिर which of the following is untrue, या कित-, कित-, कितनी स्टेटमेंट्स ट्रू है, कितनी फॉल है, one only, one and three only, है ना, उ-, उस टाइप का जो सवाल है आपको देखने को मिलता है इसके थ्रू। और ये जो आखिरी वाला है that is specifically for your, uh, PCS examinations. तो there have been questions in the past जहाँ पे इस टाइप के सवाल पूछ लिए गए हैं कि ये पर्टिकुलर किसका मोटो है, ये किसका मोटो है, है ना। तो for that point of view ये important है। The ethos of BSF is any task any time any anywhere, और इसका मोटो है जीवन प्रयत्न कर्तव्य, means duty unto death. That is today's topic. Thank you so much for watching. इसमें, अ, थोड़ा सा मिक्स है आज का टॉपिक की डायनामिक पार्ट और स्टैटिक पार्ट जो है आपको दोनों देखने को मिलते हैं। The thing I was telling you was कि get a 7 days free trial if you sign up for the course. आप एक बारी कोर्स को ज्वाइन कीजिए ट्रायल लेके, एंड, uh, उसके बाद में, uh, जज for yourself, see the quality of the class. Thank you so much and all the best for your preparation. My name is Rohit Garcha and you are watching Abhimanyu IAS.